आज का भारत, युवा भारत, नई सोच का भारत, वो भारत जो दुनिया में हो रही हर बात से जुड़ा रहना चाहता है, हर मसले पर बात कहने की आजादी चाहता है, वो भारत जिसकी पैंसठ फीसदी आबादी 35 साल या उससे कम उम्र की है। इस युवा भारत के लिए अब सत्ता से जुड़े रहने के तरीके भी पुराने पड़ चुके थे। हर वक्त मोबाइल और इंटरनेट की दुनिया में रहने वाला आज का आदमी सत्ता से भी सीधे जुड़ना चाहता है और इसी वक्त में आई नई सरकार, जिसने आम आदमी को अपनी बात कहने का मौका देने की पहल की। सरकार चाहती थी कि जनता से सीधा संवाद बन सके, जहां लोग न केवल अपनी परेशानियों को साझा कर सकें, साथ ही सरकार को अपने सुझाव भी दे सकें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार और जनता के बीच की दूरी को पाटना चाहते थे और इसके लिए रास्ता चुना गया इंटरनेट और social media का। इंटरनेट की दुनिया में मौजूद संवाद के तमाम प्रचलित तरीके, चाहे ट्विटर हो, फेसबुक या वेब पेज, हर किसी को जनता के लिए सुलभ बनाया गया।
पब्लिक के साथ कैसे संवाद स्थापित करते हैं, कैसे कर पाते हैं और उसका रिस्पांस पब्लिक से आपको मिलता है, इससे आपको गवर्न करने में भी सहूलियत होती है और पब्लिक का भरोसा भी धीरे धीरे बढ़ता है कि एक आदमी है जो हमसे सीधे संवाद करना चाहता है, कर रहा है।
आज प्रधानमंत्री खुद अपने ट्विटर संदेशों के जरिए जनता से जुड़ते हैं। प्रधानमंत्री की लोकप्रियता का आलम यह है कि ट्विटर पर उनको फॉलो करने वालों की संख्या एक करोड़ के पार जा चुकी है। ये जुड़ाव social media से भी आगे बढ़ा और प्रधानमंत्री की पहल पर जनता से सीधे सुझाव लेने के लिए एक वेबसाइट mygov.nic.in की शुरुआत की गई, जिस पर लोग महत्वपूर्ण मुद्दों पर अपने सुझाव और विचार सरकार तक पहुंचा सकते हैं। लेकिन सिर्फ नए साधनों पर ही ध्यान दिया जा रहा हो ऐसा नहीं है। देश के आम आदमी से जुड़ने के लिए प्रधानमंत्री ने चुना रेडियो को। प्रधानमंत्री हर महीने रेडियो पर मन की बात करते हैं। हर बार किसी खास विषय पर प्रधानमंत्री अपनी बात रखते हैं। इसमें भी लोग अपने सवाल प्रधानमंत्री के सामने रख सकते हैं। मोदी सरकार ने ये एहसास तो दिलाया ही है कि ये जनता की सरकार है, साथ ही साथ सरकार के काम में जनता की सीधी भागीदारी भी सुनिश्चित की है। Deepanshu Goyal, DD News.